विदूद उपवग्ता महसुल निर्देशिका द्यजार चातर अंसा नेपाल विदूद प्रादिकर्ण ले उपवग्ता को विदूद महसुल निर्दार्ण का लागी करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे विदूद महसुल निर्दार्ण का लागी आजना गरी को सारवेजनी सुने आई कार्ग्राम इमेल पत्र रव टेलफोन बाड़ प्राप्त भायका सरोकार वाल अरको राय सुजाब्र परतिकरिया लाई मज़ नहज़र गरदै आयको 41 वैठकले 2088 मंचित महिना देखी को विद्धुत खपत मा रव देजार पाउस महिना देखी को बिलिंग मा लागू हुने गरी विद्धुत उपभक्ता मसुल दर निधार्न गरे को सार्थ आयकले नेविप्रा को 3889 को प्रतिफल गरणा गरदा नेविप्रा को कुल स्तिर समपति को अउसत लागत मुले को 30 प्रतिफल रकम लाई 100 पुजी को वनिको इकुटी को आधार मा मानी 100 पुजी रकम को 8.2 आर्टीन प्रतिफल लिए हुना हुने रकम रूप 5 अर्व 22 प्रतिफल को रूप मा सुकित गरेको शाँ नेविप्रा को बित्ती आवस्ता एवं उपभक्ता ही तलाई मद्य नजर गरदाई उपभक्ता मसुद दर निधारन गरणू ESI को दाइटि हो बरसाय याम तथा अप्पिक समय मा नेपाल बित्ती को खपत का लागी आवस्ते क माग मन्दा बड़ी अथा सर्पलास बित्त उत्तादन बहिरेको रसोको ब्यवस्तापन को समन्दमा छिमे की मुलुक हरुसंगा कानूनी समझता को लागी ग्रियकारिय चली रहको आवस्तामा आंतेरी गरुप मा खपत बड़ाउना उपभक्तालाई प्रोच्चाइद गरणूपनी पच्चेलाई समेट आवगली मद्य नजर गरेगुशा ग्रास्ते स्तर्मा विद्रुत उपभग बड़ाउना तथा उपभग्ता माद विद्रुत को उचित मुल्य सुनिश्चित गरना ग्रास्ते बर्ग को महसुल मा आवसद दुई दस्मान लव आर्ट चार पतिसाद ले गठाईगुशा। सिंगल फेज बड़ा मासिक 400 उउणिट बड़ा बड़ी विद्रुत खपण गरने 5 एंपियर 15 एंपियर 30 एंपियर 60 एंपियर का ग्रास्त उपभग्ता को मासिक नियुटम सुल्क को हक्मा साबिक को मसुल दर रू 25 ले गठाईगुशा। अत्य विफ़नना नाग्री कलाई लजचित गरी पांची एंपियर बड़ा मासिक 200 उशणिट समग खपट गरने ग्रहस्त बरघक का उपभग्ता को हक्मा इनर्जी सूलक न लागने र नियुन्तम सुकल तीस मात लागने गरी नियुन्या गरी गरी कुछा और थाथ 20 यूनिट समा महाली पैसे न परने अस्ता रह कुछा ये से गरी सिंगल फेस बाटा आपरतिली मासिक एक से एकाउन देखी दुशे 15 यूनिट समा खपत गरने ग्रास्त बर्ग का उपभक्ता को इनर्जी सूलक को अकमा साभी को दर्मा प्रती यूनिट 15 पैसा गटाई प्रती यूनिट रू न उर्भिया 15 पैसा कायम गरी कुछा साथे सिंगल फेस बाटा आपरतिली मासिक 400 यूनिट बन्दा माती विदूट खपत गरने ग्रास्त बर्ग का उपभक्ता को इनर्जी सूलक मा प्रती यूनिट रू एक गटाई प्रती यूनिट 11 रुपया कायम गरी कुछा सिंगल फेस बाटा आपरतिली मासिक 100 यूनिट बन्दा बड़ी विदूट खपत गरने ग्रास्त बर्ग का उपभक्ता का उपभक्ता का लाई विदूदिया चुलो इंड़क्शन हीटर असका इंट्रारेट हीटर परिमिशा त्यो इंट्रदीश गरने रते लाए का उपभक्ता को प्रियूग लाई प्रोचान गर्ने चुलो इंड़क्ता को बंदा कम हथे विदूद दर निदार निधारन गर्याए विदूदिया खेस अउनाचा श्लाख संधिया पांसे जलाख पांच जार्ग का फूल घ्राग? 38 लाग 34 अजार रहे को चादाप नेपाल पर विहाँ प्रस्ताफ गरे अधिधा नेभाफ प्रस्ताफ गरेगर थो डियो अनरली आपनो शिस्टम हम लोगेगा जो में नियो डागी पनी तो में दान गर्नो को लागी पनी उनला चाहिए इनर वर्ष चाहिए 20 उनित शुर्ग चाहिए लागदेना थ्री फेज बाड़ा विद्ध आपुरती लिने ग्रास्त बर्ग का उपबोक्ता को हकमा असार देखी कार्तिक सम्मा बर्चा याम को महसुल दर असार देखी कार्तिक सम्मा नेबल को नदी नाला मा पानी को बाहब बर्चा याम को प्रोजेक्ट अरले फुल क्यापसिटी मा विदू उप्तादन गरे जुन्चा इन नेपाल मों खपाव तुन गार हुने या निरियात गर्न पे न सकते अवस्तामा थे सले बरू शस्तोगर भरति अ की भरताए्व बडियुतिलाइज करें क्यों रामरो भला याम्रो नेधन के इंडस्टियाल प्रोम आप sha blackum कष्ट्यत परे बर्च्टा परें परें और उर्ताच अ गरें सुलका को अकमा साभीकिर को दर्मा प्रती उनित रूँ एक ले गटाई प्रती उनित रूँ 10.15 परिशा कायम गरिए गटाई उनित चुमा एक हजार उनित विदूट खपत गरने ग्रास्त बर्ग का उपभुकता को बर्षायाम को इनरजी सुलका को हक्मा, साविको दर्मा फ्रती उनित पतासपचाले गटाई प्रती उनित रूप 10-25 पॉसा कायम गरिए गोसाँ बने, एक हजार बन्दा बड़ी उनित ऐड़ुत खपद गर्ण उपव명 को बर्षय यांको इनरजी चुलक, प्रति उनित रूँ 1पचास लिए घटाई आतारीक बिद्धुत करिगरामने नेपाल सरकारती निति अनुदूपREAM तथा 3-phase बाड़ा गर्ण ग्राश्त बर्ग को उपवच्ता को समेद साभीक को बंदा कम महसुल हुने गरी विजुद महसुल दर चिकित गरिये को साथाई नेपाल मा जनस्यांक्या को ठुलो हिस्टा अजय पिनी कृषिपी मा निर्भर रहे को र अर्था तंत्र मा कृषिपी को युगतां उलेख रहे को पचलाई मध्या नजर गर दाई ये सस्तो विजुद ली दियो बने उहां ले विद्धूद बाड़ा चीवेल चलाई रहा सस्तमा चाहिए उत्पादन गर शक्न होंचा बने हमरो लक्षे रहे को साथा नेपाल सरकार को पर निती याई बहाए को नाले हमने तियाता तिर चाहिए उलेख रुपया गठाई को सा तियो बर्ग कलाई चीवेल चाहिए उस्तना 40.6 प्रति सतले महसुल गठाई ये गठाई गठाई तियो डी मीटर मार्पर्ट तेटी स्केवी बाटा अपुर्ति लिए निती शिचाई बर्ग का उपभगता को राती 11 बजे तेकी 25 बजे सम्म को इनर्जी सुलका प्रती उन रूपाई प्रति यूनित रूपया कायम गठाई गठाई तेटी बाटा मार्पध ये बाटा अपुर्ति लिन शिचाई बर्ग का उपभगता को राती 11 बजे देखी 25 बजे सम्म को इनर्जी सुलका प्रती उनित रू एक पतासली गठाई प्रती उनित रू दुईमात्र बने ब्याहन पांच देखी, सांच पांच बेज़ सम्हा इनर्जी सुल्क प्रति उनिक रूँ एक रूब्या पंशेटी पचाली गटाई, प्रति उनित रूब्या तीन रूब्या दस काम गरिये गोशा। मुर्ण भी मालब्या प्रति उनिक रूब्या तीन रूब्या दस काम गरिये गोशा। गटाई प्रती उनीट रूपिया 25 परेशा कायम गड़ेगा